हेलो एवरीवन, मैं जितेंद्र बागड़ी आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं राजस्थान की राज्य व्यवस्था, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं राज्यपाल टॉपिक यानी कि गवर्नर पढ़ने वाले हैं। और ये मैं आपको इससे दो मॉडल पेपर हल करवाऊंगा, जिसमें आज के इस मॉडल पेपर में क्वेश्चनों की संख्या मैंने रखी है फोर्टी यानी कि चालीस। चालीस मैं अगली क्लास में आपको यानी कि मॉडल पेपर टू में हल करवाने वाला हूं और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, यानी कि आपको कहीं पर टेस्ट थ्री ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है, आपको पुराने पेपर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि एक क्लास में आपके सारे काम बनने वाले हैं। यानी कि ना तो आपको प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर पढ़ने हैं, क्योंकि यहाँ पे सारे जो मैं लेके आया हूँ ये सारे एग्जाम्स में आए हुए प्रश्न है और नए पैटर्न पर आधारित है, नए बेस पर आधारित है, वन लाइनर कोई क्वेश्चन नहीं है। सभी ऑप्शंस जो होंगे वो आपको मतलब सुमेलित करने वाले भी हैं, चारों में से इनमें से कौन से सत्य है, असत्य है, कौन सा इसकी व्याख्या सही करता है या नहीं करता है, बहुत ही लेवल के प्रश्न है। और एग्जाम में लगभग लगभग आपको कोई भी आप राजस्थान की एग्जाम दे रहे हैं वहां पर आराम से आपको ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे। हो सकता है एक आध प्रश्न यानी कि बिल्कुल डिटो एग्जाम में रिपीट भी हो सकता है। तो चलो आज शुभारंभ कर देते हैं। Model Paper-1 है, टॉपिक राज्यपाल है और राजस्थान की राज व्यवस्था हमने आज प्रारंभ कर दी है। ओके, देखिएगा पहला प्रश्न है, क्वेश्चन संख्या एक पर बात करने वाले हैं हम लोग। क्वेश्चन संख्या एक है, राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से संवैधानिक पदाधिकारी राज्यपाल द्वारा नियुक्त तो किए जाते हैं लेकिन उन्हें राज्यपाल द्वारा उनके पद से हटाया नहीं जा सकता है? महाधिवक्ता, राज्य निर्वाचन आयुक्त, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य। देखिएगा महाधिवक्ता राजस्थान में क्या होता है, जैसे सेंटर में कौन होता है, महान्यायवादी होता है। महा न्यायवादी जो होता है उसी के समकक्ष राज्य में क्या होता है, महाधिवक्ता। इसे अटॉर्नी जनरल कहते हैं, इसे सॉलिसिटर जनरल कहते हैं। और ये राज्य का सबसे बड़ा कानून का अधिकारी होता है, ये देश का सबसे बड़ा कानून का अधिकारी होता है। एक राज्य में एक निर्वाचन आयुक्त होता है, सेंटर में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। सेंटर में क्या होता है, मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। उसी तरह प्रत्येक राज्य में एक क्या होता है, निर्वाचन आयुक्त होता है। सेंटर में मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है। राजस्थान लोक सेवा आयोग के जो मेंबर होते हैं इसमें एक अध्यक्ष होता है और राजस्थान में वर्तमान में इसमें क्या है, सात सदस्य हैं। इसका मुख्यालय RPSC अजमेर में है, घुंघरा घाटी में। अब इसमें से महाधिवक्ता को हटाया किसके द्वारा जा सकता है, तो मैं आपको बता देता हूं। महाधिवक्ता इसे राज्यपाल स्वयं हटा सकता है। ध्यान रखिएगा, इसे राज्यपाल स्वयं क्या कर सकता है, हटा सकता है। इसे राज्यपाल स्वयं हटा सकता है, जबकि राज्य निर्वाचन आयुक्त को नहीं हटा सकता। और एक आपके राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को नहीं हटा सकता। तो इसमें एक ऑप्शन है ऑप्शन इसने सही नहीं बनाया, यहाँ पे मैं देख लेता हूं एक बार, दो और तीन होना चाहिए, दो और तीन ये बना लेते हैं, यहाँ पे एरर हो रखा है। तो इन दोनों को नहीं हटा सकता है, दो और तीन को नहीं हटा सकता है, अन्यथा महाधिवक्ता को हटाया जा सकता है। इनको हटाने के लिए जो अनुमति ली जाती है, ध्यान रखिएगा, इनको हटाने के लिए जो अनुमति ली जाती है वो राष्ट्रपति के अंतिम हस्ताक्षर से इनको आप हटा सकते हैं, यानी कि राष्ट्रपति के अंतिम हस्ताक्षर से आप इनको क्या कर सकते हैं भाई, हटा सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, एक और तीन, यानी कि दो और तीन, यानी कि सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, सही हो जाएगा। ठीक है, यहां तक कोई समस्या, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आगे प्रश्न यानी नेक्स्ट प्रश्न के ऊपर बात करने वाले हैं हम, देखिएगा नेक्स्ट प्रश्न है आपके, निम्न में से किसने राजस्थान में कार्यवाहक राज्यपाल या अतिरिक्त प्रभार वाले राज्यपाल के रूप में कार्य नहीं किया है? उस राज्यपाल का नाम बताओ भाई जो राज्य में अतिरिक्त प्रभार नहीं किया, बाकी तीन ने किया है। मिलाप चंद जैन, धनिक लाल मंडल और न्यायाधीश डीपी गुप्ता और सुखदेव प्रसाद। मिलाप चंद जैन, धनिक लाल मंडल, न्यायाधीश डीपी गुप्ता, यहां पे इसका उत्तर होगा सुखदेव प्रसाद। सुखदेव प्रसाद ऐसे राज्यपाल रहे हैं जिन्होंने कार्यवाहक या अतिरिक्त किसी राज्य का कार्यभार नहीं ग्रहण किया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपके, यानी कि द, यानी कि डी क्या हो जाएगा इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी राज्यपाल की पद की शर्तें हैं? कौन सी शर्तें देखिएगा, वह भारत का नागरिक हो, वह संसद के किसी सदन या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, वह अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा, वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। देखिएगा राज्यपाल को याद करने के लिए मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताता हूं जो मैं अक्सर क्लास में बताता रहता हूं बच्चों को। एक निकाय सस, बस इतना सा ध्यान रख लेना, आपके राष्ट्रपति के आर्टिकल हो जाएंगे। एक में पहला एक से हो जाएगा, राज्यपाल जो ए है इसमें क्या होगा, एक पद होगा। एक पद किसका होता है, राज्यपाल का होता है। राज्यपाल का जो पद का उल्लेख है वो कहां पर है, तो मैं ये आर्टिकल यहां पे लिख देता हूं, ऊपर मेंशन कर देता हूं, तो आप ध्यान रखिएगा। ये कहां से प्रारंभ होगा, एक सौ तिरपन से प्रारंभ होगा, ठीक है। इसके बाद में है कै, कै का मतलब मैं यहाँ पे पहले आर्टिकल लिख देता हूं, एक सौ चौवन को लिख देता हूं। और एक सौ चौवन में क्या लिखा हुआ है, कैसे राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां, राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं। तो ध्यान रखिएगा राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं, आपके राज्यपाल में निहित होती हैं। इसके बाद में है न, यानी कि नी।
नी का मतलब हो गया 155। तो इसमें क्या हो जाएगा, नियुक्ति की बात आएगी। यहाँ पे राज्यपाल की क्या होगी, नियुक्ति होगी चौ पचपन में। छप्पन में क्या आ जाएगा, का, का का मतलब हो जाएगा 156 में हो जाएगा कार्यकाल हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, कार्यकाल हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद में आ जाएगा ये, ये से हो जाएगा आपके एक सौ सत्तावन में योग्यता हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, योग्यता हो जाएगा। और इसके बाद में है से, पहले से से ध्यान रखिएगा, पहले से से होगी शर्तें, पहले से से क्या होंगी, शर्तें। और जो सेकंड है यानी कि सेकंड से है, इससे क्या होगा, 159 में होगा आपके क्या, शपथ। तो यानी कि यहां से जो प्रश्न आया है वो किसको लेकर आया है, 158 को लेकर के आया है। 158 का मतलब होता है शर्तें। और ध्यान रखिएगा यहाँ पे शर्तें आपसे पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है, वह भारत का नागरिक हो, ये उसकी योग्यता होती है। ये क्या होती है, एक सौ सत्तावन में होता है योग्यता, इसलिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। वह संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल इसकी क्या होती है, एक शर्त होती है जो बिल्कुल मानना जरूरी होता है। वह अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा, ये भी एक क्या होती है, कंडीशन होती है। वह 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, ये गलत बात है। क्यों है? क्योंकि यह एक योग्यता है। यह क्या है, एक योग्यता है। इसका मतलब दो और तीन सही है, मतलब राइट क्या हो जाएगा, दो और तीन क्या हो जाएगा भाई, इसका सही जवाब हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ये आएगा आपके, देखिएगा यहाँ पे मैंने लिखा है एक सौ सत्तावन, योग्यता कहाँ होगी एक सौ सत्तावन, ये भी कहां पर आएगा, एक सौ सत्तावन में आएगा। परंतु ये जो बीच वाले दो हैं वो किसमें आएंगे, एक सौ अट्ठावन में आएंगे। तो आप इस ट्रिक को ध्यान रखिएगा, एक निकाय सस और एक सौ तिरपन से लेकर के आपको एक सौ उनसठ तक की याद करने हैं। ये तो राज्यपाल के पद से संबंधित है, बाकी तो फिर हम देखते रहते हैं कि कौन सा आर्टिकल शक्ति से संबंधित है, कौन सा उसकी कार्यपालिका शक्ति है, कौन सा उसका समाधान की शक्ति है, बाकी सभी हम देख लेंगे आगे जैसे जैसे प्रश्न आएंगे। निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, जस्ट पीछे बताया है। एक सौ तिरपन में राज्यपाल का पद, एक सौ छप्पन में राज्यपाल की पदावधि, एक सौ चौवन में राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति, एक सौ पचपन में राज्यपाल को पद से हटाया जाना। अभी मैंने आपको बताया एक निकाय सस। अब आपको ज्यादा कुछ नहीं दिमाग लगाना है, एक निकाय सस। अब इसको आप शॉर्ट में याद करने का तरीका देखिएगा। मैंने कहा एक सौ तिरपन से स्टार्ट करना है और लास्ट कहां है, 159 पे है। एक से मतलब हो जाएगा एक पद की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, एक पद की बात हो रहा है। एक सौ तिरपन है क्या, बिल्कुल सही है। एक का मतलब हो जाएगा एक सौ तिरपन हो जाएगा, ओके। कै का मतलब हो जाएगा एक सौ चौवन और कार्यपालिका आ जाएगा, क्या आ जाएगा, कार्यपालिका। एक सौ चौवन तो है नहीं, सीधा पचपन भी नहीं है, छप्पन है। छप्पन में क्या लिखा हुआ है, राज्यपाल की पदावधि। तो देखिएगा ये पचपन हो गया है, ये एक सौ छप्पन हो गया है, तो बिल्कुल सही बात है। कार्यकाल को हम क्या कह सकते हैं? राज्यपाल की पदावधि कह सकते हैं। ओके, राज्यपाल की क्या कह सकते हैं? पदावधि कह सकते हैं, यानी कि एक सौ छप्पन, बिल्कुल ये भी सही हो जाएगा। एक सौ चौवन राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति, ये भी सही है। देखिएगा एक सौ चौवन ये रहा राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति, ये भी सही है। अनुच्छेद एक सौ पचपन में राज्यपाल को पद से हटाया जाना, पचपन में भैया नियुक्ति से संबंधित प्रावधान है, नियुक्ति से संबंधित प्रावधान है, ध्यान रखना। एक और नोट बात मैं आपको बता रहा हूं जो आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, राज्यपाल को पद से हटाया जाने का संविधान में कोई प्रावधान नहीं है, ऐसा संविधान में कहीं पर भी ऐसा उल्लेखित नहीं किया गया है, तो आप ध्यान रखिएगा, ये इसका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, पद से हटाने का नहीं है, परंतु एक सौ पचपन तो राज्यपाल की नियुक्ति को लेकर के है, तो आप आगे से ध्यान रखिएगा। ओके, ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की बात करेंगे। राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष रह चुके हैं? ओपी मेहरा, रघुकुल तिलक, सुखदेव प्रसाद और एम सिन्हा रेड्डी। अब देखिएगा यहां पे क्या पूछा है, एरोनॉटिक्स, तो ओपी मेहरा इसका सही जवाब हो जाएगा। ओपी मेहरा को राजस्थान यानी कि राज्यपाल बना, जिनको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का क्या बनाया गया था, अध्यक्ष बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद 142 पॉसिबल नहीं है, एक सौ चौवन हो सकता है, एक सौ इकहत्तर पॉसिबल नहीं है, एक सौ अट्ठावन अभी देखना पड़ेगा। तो एक सौ अट्ठावन में मैंने आपको बताया था <clears throat> शर्तें हैं, एक सौ अट्ठावन में क्या थी, शर्तें, और एक सौ चौवन में मैंने बताया था एक है, तिरपन में तो क्या था, एक पद, और इसमें क्या था, कार्यपालिका की शक्तियां। तो इसका राइट उत्तर क्या हो जाएगा मेरे भाई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके अनुच्छेद एक सौ चौवन, यानी कि ब इसका सही जवाब हो जाएगा। ये आशा करता हूं यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलो भाई नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लें क्या, बिल्कुल कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न की बात। भारतीय संविधान निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल के कार्यकाल से संबंधित है? छप्पन, तिरसठ, इकहत्तर और अट्ठावन। क्या पूछा है, कार्यकाल को लेकर के पूछा है। तो कार्यकाल को हम क्या कह सकते हैं, पदावधि भी कह सकते हैं, है ना। कितना होता है, शपथ ग्रहण से पांच वर्ष तक, बढ़ाया भी जा सकता है और बीच में हटाया भी जा सकता है, ऐसा भी प्रावधान है। तो देखिएगा एक सौ छप्पन हो सकता है, तिरसठ तो पॉसिबल नहीं है, तिहत्तर पॉसिबल नहीं है, अट्ठावन में मैंने कहा शर्तें होती है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। वो ट्रिक अपनी क्या थी, एक निकाय सस। क्या थी? एक निकाय सस। एक पद, कार्य, कार्यपालिका का प्रधान, नियुक्ति का कार्यकाल, योग्यता, शर्तें और शपथ। एक सौ चौवन, एक, एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन, एक सौ सत्तावन, एक सौ अट्ठावन में शर्तें और एक सौ उनसठ में क्या हो जाएगा भाई? शपथ का प्रावधान। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छप्पन इसका सही जवाब हो जाएगा। ओके, किसी राज्य के राज्यपाल के संबंध में सही कथन का चयन करें। किसी भी राज्य की बात कर रहे हैं एक्चुअली, उनको भारत के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त करते हैं, क्या पॉसिबल है? वे राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार पद पर रहते हैं, ये बात सही लगनी चाहिए। उनमें राज्य की कार्यकारी शक्तियां निहित होती हैं, ये बात भी पॉसिबल है। सामान्यतः वे पांच वर्ष के लिए पद पर रहते हैं, ये बात भी सही है। लेकिन ध्यान रखिएगा, मुख्य न्यायाधीश उसकी नियुक्ति नहीं करता है भाई, इसकी नियुक्ति तो आपके राष्ट्रपति जी करते हैं, इसलिए ऑप्शन संख्या एक आपका क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। बाकी तीन, दो, तीन, चार क्या होंगे? राइट होंगे, दो, तीन, चार। अब ऐसा ऑप्शन में कहीं मिल रहा है क्या? बिल्कुल मिल रहा है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, ये रहा आपका दो, तीन, चार, क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट पर्सन की बात करेंगे हम आगे से। राजस्थान के ऐसे राज्यपाल जिनका कार्यकाल के दौरान निधन हुआ, एस के सिंह, श्रीमती प्रभा राव, निर्मल चंद जैन और दरबारा सिंह। राजस्थान के ऐसे राज्यपाल जिनका कार्यकाल के दौरान निधन हुआ है, एस के सिंह, श्रीमती प्रभा राव, निर्मल चंद जैन और दरबारा सिंह। ओहो, यहां तो देखिएगा ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है जिसका निधन नहीं हुआ हो। बिल्कुल, सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे में आपके दरबारा साहब का निधन हुआ था, पहले राज्यपाल। उसके बाद में निर्मल चंद जैन साहब दो हज़ार तीन, इसके बाद एस के सिंह दो हज़ार नौ, इसके बाद पहली महिला जो पद पर रहते हुए निधन हुआ, वैसे राजस्थान की पहली महिला बनी थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, और प्रभा राव राजस्थान की सेकंड महिला राज्यपाल थी। और ध्यान रखिएगा, यह तो चारों का निधन हुआ है, तो इसका मतलब सी यानी कि <clears throat> स सही हो जाएगा, एक, दो, तीन और चार। दरबारा सिंह फर्स्ट जो जिनका पद पर रहते हुए देहांत हुआ, निर्मल चंद जैन आपके दो हज़ार तीन में देहांत हुआ, श्रीमती प्रतिभा प्रभा राव जो है उनका दो हज़ार दस में हुआ, और एस के सिंह जो है उनका हुआ था दो हज़ार नौ में। तो आप इन सभी बातों को ध्यान रखिएगा, राजस्थान के अब तक चार ऐसे राज्यपाल हैं जिनका पद पर रहते हुए क्या हुआ है, देहांत हुआ है। याद रखिएगा, यहां तक कोई समस्या कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। आगे बात करते हैं, राजस्थान में लागू कौन सा राष्ट्रपति शासन का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? कौन सा लंबा रहा? दूसरा, तीसरा, चौथा, पहला और चौथा। तो बात कर लेते हैं, सबसे पहले हमारे हमारे जो लगा था वो लगा था उन्नीस सौ छियासठ में। दूसरा लगा दस साल बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में, तीसरा लगा दो ढाई साल बाद यानी कि 1980 में, और चौथा लगा था उन्नीस सौ बानवे में। ये बानवे का जो कार्यकाल था, ये आपातकाल जो था, ये तिरानवे तक चला था। और ये वाला जो था, इस समय अगर राज्य की बात करें तो राज्य में बीजेपी समर्थित सरकार थी, भैरव सिंह शेखावत उस समय राज्य के सीएम पद पर थे और एम चेन्ना रेड्डी, ओके, एम चेन्ना रेड्डी उस समय राजस्थान के क्या थे, गवर्नर थे, यानी कि राज्यपाल थे। और ये जो कारण था, क्यों लगा था, इस समय बाबरी जो मस्जिद था इसका जो ढांचा वो ढा दिया गया था, इसके कारण केंद्र सरकार ने उन राज्यों के ऊपर आरोप लगाया था जहां पर बीजेपी की सरकार थी, तो इसलिए चौथा जो है ऑप्शन संख्या डी यानी कि क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। <clears throat> ये लगभग 45 दिन चला था, ये लगभग चौवन दिन चला था, ये लगभग 107 के दिन के आसपास चला था, और ये लगभग जो था 300 दिन के आसपास चला था। तो ये आपका एक साल भर चलने वाला क्या बन गया था, 255 के आसपास था शायद। तो ये सबसे लंबा रहा आपके, जो कब तक चला, बानवे से लेकर के तिरानवे तक चला। ओके, यहां तक कोई समस्या, यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नांकित में से किसे सबसे पहले राजस्थान के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया? ओके भाई, टीवी राजेश्वर, कैलाशपति मिश्र और धनिक लाल मंडल और स्वरूप सिंह। तो देखिएगा यहां पर अतिरिक्त प्रभार का मतलब ये होता है कि उस राज्यपाल को किसी दूसरे राज्य का, यानी कि ये राजस्थान का तो है और इसको कहां का जैसे सौंप दिया जाए, हरियाणा का, तो इसे तो क्या बोलते हैं, अतिरिक्त प्रभार बोलते हैं। ओके, और एक होता है कार्यवाहक। कार्यवाहक का मतलब होता है कुछ समय के लिए किसी दूसरे व्यक्ति को बना दिया जाए, बाद में उसको राष्ट्रपति के विधि विधान के माध्यम से क्या कर दिया जाए, स्थायी बतौर पे कर दिया जाए, तो कुछ समय के लिए कार्यवाहक होता है। तो ऐसे जो हमारे थे वो है आपके स्वरूप सिंह। स्वरूप सिंह ऐसे व्यक्ति हैं जो पहले राजस्थान के, जिनको क्या बनाया गया है, कार्यवाहक राज्यपाल बनाया गया है। ओके, आगे है गुरु गुरुमुख निहाल सिंह को राजस्थान का प्रथम राज्यपाल कब नियुक्त किया गया? यह प्रश्न RPSC में विवाद का प्रश्न बना। RPSC ने आज तक से उत्तर जो है बदल के माना, 25 अक्टूबर 1956 माना। वैसे हम पढ़ते आ रहे हैं 1 नवंबर 1956। अब देखो, हम दिल्ली सरकार की अगर बात करें तो दिल्ली सरकार का एक स्टेटमेंट है कि ये भाई साहब जो हैं ये 31 अक्टूबर तक दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, गुरुमुख निहाल सिंह।
इकतीस अक्टूबर तक दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, तो 25 अक्टूबर को राजस्थान में कैसे बनेंगे? हाँ, हम यूं कह सकते हैं कि इनकी अगर घोषणा अगर करनी हो तो ये तो पॉसिबल था, लेकिन RPSC ने भैया उत्तर मान लिया। ये तो मैं क्या ही बताऊं आपको, RPSC भी अपने आप में खुद एक संस्था है, संवैधानिक संस्था है, उसके पास भी कोई अच्छा सोर्स होगा। परंतु अक्सर जो है बेसिक रूप से एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को सही माना जाता था, लेकिन 25 अक्टूबर कभी एग्जाम में दोनों ऑप्शन आए तो फिर हमारे पास में दोनों ऑप्शन है और डिलीट करने की संभावना भी रहती है, लेकिन इन्होंने 25 अक्टूबर माना है तो शायद इनकी घोषणा हुई थी, इसको इन्होंने इसकी परफेक्ट डेट क्या है माना है। ओके, अगला प्रश्न देखिएगा, कौन सा विकल्प सही है? कौन सा विकल्प सही है? ओके, ये राज्यपाल यह घोषित करेगा कि वह विधेयक राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है, अनुच्छेद दो छह में। राष्ट्रपति राज्यपाल को यह निर्देश दे सकता है कि विधेयक को सदन को लौटा दे, अनुच्छेद 201 में। क्या ये दोनों सही है? एक, केवल दो, वह दो और वह दोनों गलत हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं यहां पे एक और दो दोनों के दोनों क्या है, सही है। देखिएगा, राज्यपाल अगर कोई विधेयक जो है वो संविधान का अतिक्रमण करता हो, न्यायपालिका की शक्ति को कम करता हो, राष्ट्रीय महत्व को एक खतरे के विषय से संबंधित हो या किसी असंवैधानिक पर्पज का हो, ऐसे विधेयक को हमारा जो राज्यपाल होता है वो राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख सकता है 200 में तो। और राष्ट्रपति राज्यपाल को निर्देश देगा कि विधेयक सदन को लौटा दे। और जब राज्यपाल किसी विधेयक को कवर कर लेता है या उसके ऊपर किसी प्रकार का क्या नहीं देता है, मतलब उसको छूट नहीं देता या उसको वापस सदन को नहीं भिजवाता है, तो वहां पर आर्टिकल 21 में यानी कि दो सौ एक में, 201 में क्या कर सकता है, वापस कह सकता है। दोनों स्टेटमेंट आपके क्या होंगे, राइट होंगे। ओके, राज्य के राज्यपालों को केंद्र द्वारा नियुक्ति के प्रावधानों को लिया गया है कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड और आयरलैंड। राज्य के राज्यपालों की केंद्र द्वारा नियुक्ति के प्रावधानों को लिया गया है, कहां से लिया गया है? देखिएगा राज्यपाल का जो पद है नियुक्ति यानी कि अनुच्छेद कौन सा बताया था मैंने आपको, एक निकाय, तो तिरपन, चौवन और पचपन। नियुक्ति कहां से की गई है, एक सौ पचपन में क्या की गई, इसकी नियुक्ति की गई है। और कहां से की गई है, कनाडा के संविधान से इसकी क्या की गई भाई, नियुक्ति की गई है। ध्यान रखिएगा कनाडा क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ओके, अगला देखिएगा, राजस्थान में अंतिम राष्ट्रपति शासन की अवधि क्या थी? अंतिम राष्ट्रपति यानी कि चौथा, फोर्थ, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे, यानी कि बानवे तो लगा था, ये तो कंफर्म है। फिर है अट्ठानवे, गलत हो जाएगा ये तो वैसे ही, सत्तानवे गलत <laughs> और सड़सठ गलत। इसका मतलब राइट आंसर क्या हो जाएगा, यही पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से तीन दिसंबर उन्नीस सौ। देखिएगा अब आपको डेट याद नहीं थी, मान लेते हैं आपको डेट याद नहीं थी। अब जब आपको डेट याद नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन ये तो आपको पता था बानवे में लगा था और कब तक लगा था, तिरानवे तक लगा था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक इसका सही जवाब हो जाएगा।
अगला देखो, इसके बाद में नेक्स्ट प्रश्न आप पढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? अनुच्छेद और उनके प्रावधान। अनुच्छेद 161 राज्यपाल की समाधान की शक्ति पॉसिबल है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ मुख्यमंत्री के कर्तव्य पॉसिबल हो सकता है। अनुच्छेद 213 अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति और अनुच्छेद एक सौ पैंसठ राज्यपाल का विशेष अभिभाषण, ये गलत है जी। क्यों गलत है? एक सौ पैंसठ में तो हमने महाधिवक्ता को, सॉलिसिटर जनरल को रिजर्व रखा है और अभिभाषण का जो है वो एक सौ पिचहत्तर में है। राज्यपाल का विशेष अभिभाषण जो है वो आर्टिकल एक सौ पिचहत्तर में है, इसलिए ये तीनों सही है, समाधान, कर्तव्य और 213। हाँ भाई, आगे देखो, राजस्थान के निम्न में से किस राज्यपाल या राज्यपालों के अपना कार्यकाल पूर्ण होने से पहले अपने पद से क्या दे दिया था? त्यागपत्र। दरबारा सिंह, मदनलाल खुराना और प्रतिभा पाटिल। दरबारा सिंह वे व्यक्ति हैं जिनका पद पर रहते देहांत हो गया था, तो इन्होंने नहीं दिया था। मदनलाल खुराना, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल को जब 2007 में क्या बनाया गया था, देश का राष्ट्रपति बनाया गया था, तो इन्होंने उस समय क्या दे दिया था, इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, तो राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, एक और दो। कहने का मतलब ब यानी कि एक और दो इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ओके, ठीक है। निम्न में से कभी भी राजस्थान के कार्यकारी राज्यपाल नहीं रहे। जगत नारायण जी, वेदपाल त्यागी जी और के डी शर्मा जी और अंशुमान सिंह जी। तो सही जवाब क्या हो जाएगा इसका, Anshuman Singh is right answer. निम्न में से कभी भी राजस्थान के कार्यकारी राज्यपाल नहीं रहे, ऑप्शन डी इज क्या हो जाएगा, राइट आंसर। ओके, राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से कौन से लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे हैं? तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता रहा हूं, कल्याण सिंह नहीं होगा, अंशुमान सिंह नहीं होगा, बलिराम भगत बिल्कुल सही उत्तर और प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बिल्कुल गलत, यानी कि सही उत्तर हो जाएगा बलिराम भगत ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने क्या किया है, अपने पद पर रहते हुए क्या दिया है, इस्तीफा दिया है। राजस्थान के राज्यपाल, राजस्थान के राज्यपाल कुलाधिपति होते हैं। देखिएगा बहुत अच्छा प्रश्न है, आरएस में आया हुआ प्रश्न है और एग्जाम में आगे भी आ सकता है। यह राज्य सभी राज्य के विश्वविद्यालयों का, सभी राज्य विश्वविद्यालय तथा राज्य में कार्यरत सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों का, केंद्रीय विश्वविद्यालयों का, सभी राज्य निजी विश्वविद्यालयों का, सभी राज्य विश्वविद्यालय, राज्य में स्थित केंद्रीय विद्यालय, राज्य के सभी निजी विश्वविद्यालयों का। तो ध्यान रखना ये निजी का किसी भी सूरत में नहीं हो सकता, ये राज्य में केंद्रीयों का नहीं हो सकता, या तो राष्ट्रपति होगा या उपराष्ट्रपति को तय करता है, वैसे तो राष्ट्रपति होता है एक्चुअल में, ठीक है। और सभी राज्यों में ये तो लाइन सही है, ये लाइन गलत है, सभी राज्य के निजी नहीं होगा, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। सभी राज्य विश्वविद्यालय और केंद्रीय विद्यालय का ये भी गलत हो जाएगा। केवल ये राज्य जो गवर्नमेंट द्वारा संचालित होते हैं उन्हीं का क्या हो सकता है, कुलाधिपति हो सकता है। तो ऑप्शन संख्या एक क्या हो जाएगा इसका सही जवाब, ट्वेंटी का यानी एक क्या हो जाएगा सही जवाब, यानी कि राज्य के सभी राज्य के विश्वविद्यालय जो राज्य सरकार के द्वारा संचालित है। ध्यान रखिएगा, यहाँ राज्य का मतलब ये नहीं है कि <clears throat> complete केंद्रीय भी है, निजी भी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। केवल और केवल राज्य जो गवर्नमेंट के द्वारा संचालित है उन्हीं का होता है। किसी विधेयक पर संवैधानिक उपबंध के तहत राज्यपाल की सिफारिश अपेक्षित थी, किंतु बिना राज्यपाल की सिफारिश उसे राजस्थान विधानसभा में पुनर्स्थापित किया गया और उसने पारित करके राज्यपाल को भिजवा दिया। अब राज्यपाल ऐसे विधेयक को राष्ट्रपति की अनुमति के लिए भेज देगा। जहां राज्यपाल की अनुमति देता है वह अधिनियम अविधि मान्य होगा। राज्यपाल संवैधानिक प्रावधानों के अतिरिक्त अतिक्रमण की अनु, अनुमति देने से इनकार कर सकता है। यदि राज्यपाल राष्ट्रपति की अनुमति दे दे तो न्यायालय में संवैधानिक उपबंधों के आधार पर उसे असंवैधानिक घोषित कर देगा। अब देखिएगा होता क्या है, किसी विधेयक पर संवैधानिक उपबंध के तहत राज्यपाल सिफारिश अपेक्षित थी, यानी कि राज्यपाल से परमिशन लेना यानी कि पूछना जरूरी था, और कैसा था, संवैधानिक था। बिना अनुमति के सिफारिश से राज्यपाल उसे विधानसभा में स्थापित कर दिया गया है, तो उसने पारित करने पर राज्यपाल भेज दिया है। राज्यपाल अब उसे क्या करेगा, जहां राज्यपाल अनुमति देता है तो वह अधिनियम अविधि मान्य नहीं होगा। अगर राज्यपाल उसको क्या दे देता है, अनुमति दे देता है, तो वह कानून अधिमान्य यानी कि अनलीगल नहीं होगा, वो माननीय ही होगा। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन है, दूसरा उसका कारण है। सरकार या कमीशन की सिफारिशों के आधार पर अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग कम से कम होना चाहिए। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का मतलब होता है किसी राज्य में क्या लगाया जाना, राष्ट्रपति शासन। और ये कहां लगता है, राज्यों में लगता है। क्यों लगता है भाई? जब राज्य में क्या आ जाता है, संवैधानिक संकट आ जाता है। जब राज्य में क्या आ जाता है, संवैधानिक संकट की स्थिति बन जाती है, तब ये स्थिति बनती है। तो यहां पर ऐसी स्थिति बनी तो यानी कि ये तो सही था। जिन राजनीतिक दलों ने केंद्र में सरकार बनाई उन्होंने अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का दुरुपयोग किया। इंदिरा गांधी के समय कहा जाता है लगभग पचास बार इस आर्टिकल का प्रयोग किया गया है, और मोरारजी देसाई के समय इसका प्रयोग लगभग लगभग सोलह बार इसका प्रयोग किया गया है। तो जिन भी सरकारों ने जहां केंद्र में इनकी सरकारें बनी उन सभी सरकारों ने क्या किया है, इसका क्या किया है, दुरुपयोग किया है। तो इसका मतलब ए और आर दोनों सत्य हैं और इसकी ये सही व्याख्या भी आपके कर रहा है, यानी कि आपको इसमें दोनों को सही मानना होगा। राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा है? बहुत अच्छा प्रश्न है। राजस्थान में दो बार, छह बार, चार बार और पांच बार। राजस्थान में भाई कितनी बार लग चुका है? राजस्थान में चार बार, उन्नीस सौ सड़सठ, दस साल बाद उन्नीस सौ सतहत्तर, तीन साल बाद यानी ढाई तीन साल बाद उन्नीस सौ अस्सी और फिर इसके दस बारह साल बाद में लगा उन्नीस सौ बानवे में। पहली बार लगा तब हमारे राज्य के सीएम मोहनलाल सुखाड़िया, दूसरी बार लगा हरिदेव जोशी, तीसरी बार लगा तो आपके मोहन ए, क्या नाम है भैरव सिंह, यहां पर भी कौन, भैरव सिंह। और राज्यपालों की अगर बात करें तो यहां पे थे संपूर्णानंद जी, यहां पर वेदपाल त्यागी, यहां पर तिलक रघुकुल तिलक और यहां पर आपके चिन्ना रेड्डी। तो ध्यान रखना, पहले में संपूर्ण वेद तिलक चेन, संपूर्ण वेद तिलक चेन, संपूर्ण वेद तिलक चेन का मतलब ध्यान रखोगे संपूर्णानंद, वेद तिलक और चेना। ओके, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, हम सही उत्तर का चयन कीजिए भाई। राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा। शपथ प्रतिज्ञान का प्रारूप संविधान की तीसरी अनुसूची में लिखा हुआ है, क्या ये पॉसिबल है? राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठ न्यायाधीश के समकक्ष शपथ लेगा, अनुच्छेद एक सौ उनसठ। ओके, और शपथ प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनसठ में है, तो मैंने ये बात तो आपको सही बताई। अब इसमें से ये तो बिल्कुल सही बात है, ये भी सही बात है, तीसरी अनुसूची में नहीं है भाई, ध्यान रखना, तीसरी अनुसूची में शपथ का प्रावधान तो है, लेकिन अपवाद स्वरूप दो लोगों को इससे बाहर रखा गया है, एक आपके राष्ट्रपति महोदय को और एक आपके राज्यपाल महोदय को अपवाद स्वरूप क्या रखा गया है, बाहर रखा गया है। राष्ट्रपति को भी एक आर्टिकल के माध्यम से शपथ मिलती है और आपके राज्यपाल को भी आर्टिकल 159 के तहत क्या मिलती है, शपथ मिलती है। राष्ट्रपति को शपथ के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बता रखी है, रासमणि पप्पू की योग्यता एवं शर्तें समान हैं। तो मैं आपको एक बार बेसिक बता देता हूं। रासमणि जो है हमारा प्रारंभ होता है आर्टिकल एक सौ बावन से, राष्ट्रपति का पद स में संवैधानिक तिरपन, चौवन में मतदान, पचपन में निर्वाचन, पहले प छप्पन में पदावधि और पुनः निर्वाचन सत्तावन में, अट्ठावन में योग्यता, उनसठ में शर्तें और साठ में आपके क्या आता है शपथ, ठीक है, इकसठ में आता है महाभियोग और नहीं है का मतलब हो जाएगा आपके संख्या बासठ। तो राष्ट्रपति बावन से लेकर के बासठ तक ग्यारह आर्टिकल रिजर्व रखता है, जिसमें आर्टिकल साठ के तहत राष्ट्रपति क्या लेता है, शपथ लेता है, और हमारा राज्यपाल एक कम यानी कि उनसठ में क्या ले लेता है, शपथ ले लेता है। तो ध्यान रखिएगा साठ और उनसठ दो आर्टिकल ऐसे हैं, तो ऑप्शन संख्या दो क्या हो जाएगा, गलत होगा। राज्यपाल पद से ग्रहण करने से पहले शपथ तो लेगा ही लेगा, तो दो जहां जहां उनको हटाओ।
ये हटा दिया, बच गया कितना, एक तीन चार। ऑप्शन संख्या ब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन संख्या ब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। <clears throat> विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक को राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के राष्ट्रपति हेतु विचारार्थ रखने की शक्ति के बारे में सत्य कथन है। यदि वह राज्य नीति सिद्धांतों के तत्वों के परोक्ष रूप से विरुद्ध हो, तो यदि राज्य विधानमंडल या पारित विधेयक राष्ट्रपति महत्व का हो, यदि वह उच्च न्यायालय की स्थिति के खतरे में डालता हो, यदि विधेयक को भारत के संविधान के अनुच्छेद इकतीस तीन के तहत संपत्ति के अनिवार्य अधिग्रहण से संबंधित हो, तो इन कथनों के बारे में विचारार्थ यानी कि मैंने कहा अनुच्छेद 200 में क्या कर सकता है, राष्ट्रपति जी को फॉरवर्ड कर सकता है। हमारा जो राज्यपाल होता है ये किसको फॉरवर्ड करेगा, ये राज्यपाल महोदय हमारे राष्ट्रपति को फॉरवर्ड करेगा आर्टिकल 200 में। और क्या क्या कर सकता है, जब राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के विरुद्ध हो कोई भी कानून, विधानमंडल में राष्ट्रीय महत्व का विषय का प्रश्न हो, न्यायालय को खतरे में डाल रहा हो, और आर्टिकल 31(3 यानी संपत्ति के कानून को क्या कर रहा हो, प्रभावित कर रहा हो, तो एक दो तीन चार यानी कि सभी के सभी इसके क्या हो जाएंगे भाई, सही हो जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, आपके हो जाएगा क्या, <clears throat> यानी कि डी। और मैं ये प्रश्नों की पीडीएफ मेरे चैनल पर डालता रहता हूं, BAGDI SIR RES के ऊपर, और आप लोग इस Telegram Channel के माध्यम से इस प्रश्नों को पीडीएफ सहित आप प्राप्त कर सकते हैं। साथ में इनकी मैं उत्तरमाला भी एक विद्यार्थी के सहयोग से मैं डालता रहता हूं, तो वह उत्तरमाला भी आपको क्या हो जाती है, मिल जाती है। तो आप लोग आराम से क्लास के बाद में इनको भी आप आराम से देख सकते हैं रिवीजन के लिए। ओके, राजस्थान के निम्नांकित राज्यपालों में से किसने पद से त्यागपत्र दिया था? जोगिंदर सिंह ने, बलिराम भगत ने, मदनलाल खुराना ने और अंशुमान सिंह ने। किसने अपने पद से त्याग पत्र दिया? जोगिंदर, बलिराम भगत और मदनलाल खुराना ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने इस पद से इस्तीफा दिया था। और प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने भी इनसे क्या दिया था, इस्तीफा दिया था। तो क्वेश्चन संख्या छह, क्वेश्चन संख्या 26 का छह यानी कि मदनलाल खुराना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल का अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। सब विवेकीय कार्यपालिका वह शक्ति मंत्रिमंडल के परामर्श से प्रयुक्त कर सकता है, केंद्र सरकार के परामर्श से। देखिएगा भाई, तो ये एक उसकी कार्यपालिका शक्ति है। कोई भी अध्यादेश जारी करेगा तो उसका एग्जीक्यूटिव पावर होता है, ये सब विवेक नहीं होता, ये संवैधानिक पावर है। और मंत्रिमंडल के परामर्श से इसको लेने की आवश्यकता नहीं है, सरकार से परामर्श लेने की आवश्यकता नहीं है। इनको 213 के तहत हमने ये पावर दिया हुआ है। केंद्र में राष्ट्रपति को 123 के तहत, केंद्र में राष्ट्रपति महोदय को 123 के तहत ये अध्यादेश जारी करने का क्या दिया हुआ है, पावर दिया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन राज्य का वास्तविक कार्यपालिका प्रधान होता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिमंडल और मुख्य सचिव। क्या पूछा है? वास्तविक कार्यपालिका। दो प्रकार की कार्यपालिकाओं के नाम हम पढ़ते हैं, एक नाम मात्र और एक होता है वास्तविक। तो नाम मात्र की का तो होता है आपके राज्यपाल, और मुख्यमंत्री जो होता है वो किसका होता है? वास्तविक का होता है। वास्तविक कार्यपालिका का क्या होता है? मुखिया होता है। पावर इसी के हाथ में होता है, एक्चुअल पावर जो होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बे, ऑप्शन संख्या बे, क्वेश्चन संख्या 28 का क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ओके, राजस्थान के राज्यपाल के पास निम्न में से कौन सी शक्ति नहीं है? नहीं पूछा है। विधानसभा को आहूत करने की शक्ति, विधानसभा को भंग करने की शक्ति, विधानसभा को स्थगित करने की शक्ति और विधानसभा के सत्रावसान की शक्ति। अगर आपने पढ़ा हो आर्टिकल 174 और 174 में ये पावर है, वो विधानसभा को आहूत करता है, सबसे पहले सदन को बुलाता है। जैसे साल में तीन सत्र होते हैं आपके, कौन कौन सा होता है? सबसे पहले आता है, जैसे साल में अपनी स्टार्ट करते हैं, जनवरी में आपके चल रहा होता है कौन सा, जैसे शीतकालीन सत्र चल रहा होता है। वैसे तो सबसे पहले जो सत्र होता है <clears throat> वो बजट सत्र होता है, बजट के बाद में मानसून आता है और मानसून के बाद में आता है आपके शीतकालीन। ओके, तो बजट सत्र तीन सत्र होते हैं। इन सत्रों को बुलाने का काम किसका होता है? आहूत का मतलब होता है बुलाना। आहूत से तात्पर्य क्या होता है? बुलाना। बुलाता कौन है आपके आर्टिकल 174 में? आपका राज्यपाल। विधानसभा को भंग या विघटित कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, बहुत सही बात है। विधानसभा को स्थगित, स्थगित का मतलब होता है ठहराव। क्या होता है? ठहराव होता है। ठहराव, ठहराव कौन करेगा भाई? तो ठहराव करने का अधिकार जो होता है आपके विधानसभा अध्यक्ष का होता है, विधानसभा अध्यक्ष का होता है। और आज हम जब ये वीडियो बना रहे हैं, ये वीडियो जब पढ़ रहे हैं हम ये क्लास, तो हमारे नए विधानसभा अध्यक्ष बन चुके हैं और ये बनेंगे आपने वासुदेव देवनानी, जो कहां से हैं? अजमेर से हैं, बीजेपी विधायक हैं अजमेर से, पांच बार विधायक शायद रह चुके हैं, अजमेर उत्तर से चुनाव लड़ते हैं। और राजस्थान की जो अभी इलेक्शन हुआ है 2023 में सोलहवीं विधानसभा के, और इससे पहले जो हमारे कौन थे? सीपी जोशी। सीपी जोशी भी दो हैं हमारे। ये सीपी जोशी चुनाव हार गए हैं, राजसमंद से ये चुनाव लड़ते हैं और राजसमंद से ये चुनाव हार गए हैं, कुंभलगढ़ राजसमंद से शायद चुनाव लड़ते हैं और वहां से चुनाव हार गए हैं। नए हमारे जो बन गए हैं, तो ये पावर जो है आपको किसको मिलता है? राज्यपाल को न मिलकर के विधानसभा के अध्यक्ष को मिलता है, ध्यान रखना यहाँ पे। और विधानसभा का सत्र अवसान, सत्र का अवसान, अवसान का मतलब होता है समाप्ति। सत्र का अवसान का मतलब क्या होता है? समाप्ति होता है। सत्र अवसान, सत्र को समाप्त करना, आहूत करना और संसद विधानसभा को क्या करना, भंग या विघटित करना जो है वो किसके हाथ में होता है? आर्टिकल 174 में। और स्थगित करने का जो पावर होता है आपके अध्यक्ष भैया के पास में है, यानी कि वासु देवनानी जी के पास में है। तो आप अपडेट भी रहिएगा, नए नए प्रश्न आपको देखने को मिलते रहेंगे। 1 नवंबर 1956 से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख माने जाते थे।
गवर्नर जनरल, राज्यपाल, महाराजा धीराज और राज प्रमुख। बिल्कुल सही बात है। राज प्रमुख जो कौन थे? सवाई मानसिंह द्वितीय, जयपुर महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय हमारे अंतिम क्या थे? राज प्रमुख थे, जिनको कब बनाया गया था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को, जब जयपुर को राजधानी बनाया गया था चौथे चरण में। एकीकरण का कौन सा चरण? एकीकरण का फोर्थ चरण जब हुआ था, है ना, फोर्थ चरण, चौथा चरण जब हुआ था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास, राजस्थान दिवस के रूप में जिसे आप बनाते हो, तो ये आपका सवाई मानसिंह जी का पदग्रहण था। और 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को ये पद क्या हो गया? समाप्त। राज्यपाल पद हमारे क्या हुआ था? प्रचलन में आया था। <clears throat> Rajasthan के राज्यपाल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन इसमें सत्य है। यह राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है। राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालयों का बिल्कुल गलत बात। यह राज्य के किसी भी लाभ के पद को धारण कर सकता है। अरे भैया कैसे लाभ के पद को धारण करेगा? यह Indian Red Cross Society Rajasthan शाखा के अध्यक्ष होता हो सकता है, पॉसिबल है। उन्हें संविधान के अंतर्गत कोई विवेक के पावर नहीं होता है। देखिएगा भैया, होता है, हमारे राज्यपाल जी को ये पावर होता है, राज्यपाल को ये पावर होता है, बट राष्ट्रपति महोदय के पास में जो सब विवेक के पावर होता है वो नहीं होता है। भाई सब विवेक के पावर आपके राष्ट्र राज्यपाल के पास में होता है, राष्ट्रपति के पास में कतई नहीं होता है। इसलिए ऑप्शन संख्या दो गलत है, तो दो जहां पर उसको गोली मारो, मार देते हैं सब। और इसमें ऑप्शन शायद आपने सही नहीं लिखे। अच्छा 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 अच्छा, दो भी गलत है, एक भी गलत है, और ये तो सही है, ये दो तो सही है। नहीं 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 नहीं, एक मिनट भाई, क्षमा प्रार्थी एक मिनट के लिए। <clears throat> ये गलत है और लाभ का पद धारण नहीं करेगा। वह इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के शाखा का अध्यक्ष होता है, ये सही है। और उसे कोई संविधान में, उन्हें संविधान के अंतर्गत कोई संविवेक शक्ति प्राप्त नहीं होती, होती है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। तो केवल और केवल इसमें क्या होगा, तीन सही होगा। ऑप्शन संख्या तीन क्या होगा, सही होगा। वह केवल राज्य के गवर्नमेंटों का क्या होता है, वह किसी लाभ के पद को धारण नहीं कर सकता, यहां पे लिखा हुआ कर सकता है। और संविधान में उन्हें संविवेक शक्तियां प्राप्त नहीं है, भाई होती है, हाँ यस होती है, इनको ये पावर्स होते हैं। पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर के सभापति कौन होते हैं? देखिएगा, हमारा जो पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र का मुख्यालय उदयपुर में है, उसका सभापति होता है राजस्थान का मुख्यमंत्री, राजस्थान का राज्यपाल, राजस्थान के पर्यटन मंत्री और उदयपुर के संभागीय आयुक्त। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान के राज्यपाल को पश्चिमी सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर का सभापति यानी अध्यक्ष के रूप में माना जाता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ब, यानी कि दो इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सरकारी आयोग के सदस्य रहे? देखो सरकारी आयोग जो था इसका गठन उन्नीस सौ तिरासी में हुआ और इसकी जो रिपोर्ट्स हैं वो अट्ठासी नवासी में क्या हुई थी, लागू हुई थी। कुछ बातों को स्वीकार कर लिया गया था।
एक पूंछी आयोग भी होता है जो 2007 में आया था, पुंछी आयोग 2007 में, ये भी राज्यों और केंद्र के संबंध में ही था। जेके रेड्डी नहीं है, why we Chandrachud भी नहीं है और बी शिवरमन, ये वो जाएगा इसका राइट आंसर जो सरकार या आयोग की अध्यक्षता में बना था। और ये किससे संबंधित है? केंद्र व राज्यों के मध्य जो संबंध स्थापित होते हैं राज्यपाल को लेकर के, कुछ प्रशासनिक कुछ संवैधानिक नियमों को लेकर के बना था। जैसे मैंने कहा आपको अनुच्छेद 356 का दुरुपयोग हो रहा है, वो इन्होंने कहा था कि इसको रोकना चाहिए, सरकार इसको क्या करेगी, कम करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। राज्यपाल अपने संविवेकीय कर्तव्यों को छोड़कर अपने कर्तव्यों का निर्वहन किसकी सहायता या सलाह से करेगा? निर्वहन किसकी सहायता और सलाह से करेगा? मुख्यमंत्री, मंत्रिमंडल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद, मुख्यमंत्री और मंत्रिमंडल। देखिएगा सलाह लेता है, ये परामर्श लेता है। तो मैंने कहा आर्टिकल एक और आर्टिकल एक सौ चौसठ, ये दो आर्टिकल हैं जहां पर ये शब्दावलियों का प्रयोग हुआ है। तो इसमें क्या करता है ये, एक <clears throat> राज्यपाल की सलाह और परामर्श के लिए क्या होता है, एक मंत्रिमंडल होता है। तो यहां पर ये मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद शब्द का प्रयोग हुआ है, न कि मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग हुआ है, अकेला मुख्यमंत्री भी नहीं है। तो यहां पर मुख्यमंत्री व मंत्रिमंडल की सलाह से, सॉरी मंत्री परिषद की सलाह से क्या करता है, अपने कर्तव्यों का निर्वहन करता है। तो ऑप्शन संख्या क्या हो जाएगा, तीन इसका सही जवाब हो जाएगा। राज्यपाल की शक्तियों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं पूछा है। राज्यपाल के पास समाधान की शक्ति, राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रख सकता है, राज्य विधानमंडल के विशांति काल में राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है, राज्यपाल धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। अब देखो भाई, राज्यपाल की शक्तियों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं पूछा है? राज्य के राज्यपाल को समाधान की शक्ति होती है, बिल्कुल आर्टिकल 161, 166, 161 में ही होता है। राष्ट्रपति जी को एक सौ बहत्तर में होता है और इसको एक सौ इकहत्तर में होता है। राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रख सकता है, मैंने अभी कहा 200 में, आर्टिकल संख्या 200 में ऐसा प्रावधान है, तो यह भी सही है। राज्य विधानमंडल भी शांति काल में राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है, 213 में ये जारी कर सकता है। राज्यपाल धन विधेयक यानी कि इसको पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, जी नहीं, ये पहले ही राज्यपाल की परमिशन से ही कहां रखा जाता है, सभा यानी कि सदन में रखा जाता है, इसलिए इसको ये पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता। बाकी जो अन्य विधेयक होते हैं, है ना, जो अन्य विधेयक होते हैं जैसे कौन से वाले जिसे हम निलंबकारी कहते हैं, ऐसे विधेयकों को ये क्या कर सकता है, सामान्य विधेयकों को क्या कर सकता है, लौटा सकता है। विधानसभा में अभिभाषण एवं संदेश भेजने का राज्यपाल का एक अधिकार है, शक्ति है, अधिकार है, कृत्य है और कर्तव्य है। यानी कि संविधान में आर्टिकल 175 में अभिभाषण होता है इसका, है ना, और ये एक तो साल के प्रथम दिन जाता है, और एक जाता है नई सरकार के गठन के प्रथम दिन। ये अभिभाषण सरकार, नई सरकार के गठन, जैसे राजस्थान में सरकार बन गई है पंद्रह तारीख को शपथ, और अब जो है पहला जो सदन विधानसभा में पहला दिन जो होगा उसके अकॉर्डिंग, तो ये इसका एक अधिकार होता है, ये राइट होता है, सब अभिभाषण भेजने का क्या होता है, एक राइट होता है, अधिकार होता है। ओके, निम्न में से कौन राजस्थान के राज्यपाल के द्वारा नियुक्त नहीं होता है? राजस्थान का मुख्यमंत्री ये तो होता है भाई, राजस्थान लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष ये भी होता है, सदस्य होता है, राजस्थान उच्च न्यायालय का न्यायाधीश देखेंगे, राजस्थान मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष ये तो होगा है। तो राजस्थान उच्च न्यायालय का न्यायाधीश राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त होता है। ये पावर कहां पे है? न्यायाधीशों की नियुक्ति का पावर 217 आर्टिकल में कहां पर होता है? आपके <clears throat> इसमें राष्ट्रपति जी में होता है। राज्यपाल की अनुपस्थिति में उनके दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? विधानसभा का अध्यक्ष, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, राज्य का मुख्यमंत्री और महाधिवक्ता। जब राज्यपाल क्या हो, अपने पद पर नहीं हो, तो उसके कर्तव्य, जैसे सेंटर में हमने किसको बनाया है? उपराष्ट्रपति को, और राज्य में उपराष्ट्रपति होता नहीं, यानी उपराज्यपाल का पद है नहीं, और जब इसका पद नहीं है तो हमने ये पावर दिया है हमारे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, किसी भी राज्य के मुख्य न्यायाधीश को ये पावर दिया हुआ है कि वो राज्यपाल की अनुपस्थिति में इन कर्तव्यों का निर्वहन कर सकेगा। ओके, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं होगा भाई? अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियां, अनुच्छेद एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद एक सौ छप्पन राज्यपाल की योग्यताएं, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ राज्य मंत्री परिषद। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक सौ चौवन, एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन और एक सौ तिरसठ। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियां, अनुच्छेद एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद एक सौ छप्पन राज्यपाल की योग्यता, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ राज्य मंत्री। तो उनतालीस का सही उत्तर क्या हो जाएगा आपके? चौवन में कार्यपालिका शक्तियां बिल्कुल सही है, पचपन में नियुक्ति ये भी सही है, छप्पन में योग्यताएं ये देखना पड़ेगा, एक नी का छप्पन में तो भैया का होगा कार्यकाल होगा, कार्यकाल होगा, तो ये गलत हो जाएगा। और तिरसठ में मंत्री परिषद मैंने कहा इसका उल्लेख हो रखा है। ट्रिक एक सौ तिरपन में एक पद, एक सौ चौवन में कार्यपालिका शक्तियां, एक सौ पचपन में नियुक्ति, एक सौ छप्पन में कार्यकाल, एक सौ सत्तावन में योग्यता, एक सौ अट्ठावन में शरत और एक सौ उनसठ में शपथ का प्रावधान है। निम्न दो वाक्यों के संदर्भ में कौन सा सही है? राज्य का राज्यपाल अपने पद पर राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत ही रहता है। राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री के द्वारा होती है। जी नहीं, प्रधानमंत्री कब से करने लगे अभी? ये तो राष्ट्रपति का पावर होता है, प्रधानमंत्री किसी की नियुक्ति नहीं करेगा, गलत।
कथन व कारण सही है, कथन कारण दोनों सही है, गलत। कथन और कथन सही कारण गलत, कथन तो सही है कारण गलत है, यही होगा। कथन सही है और कारण क्या हो जाएगा गलत। क्वेश्चन संख्या 40 का क्या हो जाएगा, ये वाला सही हो जाएगा। ये आज का हमारा यहाँ पे क्या हुआ है, लेसन समाप्त हुआ है। तो मैं जैसा कि बार बार आपसे आग्रह करता रहता हूं कि हमारा जो Telegram Channel है BAGDI SIR RES, इसको आप क्या करोगे, ज्वाइन करोगे और इसकी पीडीएफ उत्तरमाला सहित आप यहाँ से क्या करोगे, प्राप्त करोगे। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और प्रश्नों का लेवल कैसा था। अभी मैं आपके लिए पहला मॉडल पेपर लेके आया हूं। एग्जाम से पहले पहले मैं आपको 30 मॉडल पेपर हल करवाऊंगा, जिसमें पूरी राजस्थान की पॉलिटी क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। आगे 30 मॉडल पेपर का मतलब है मैं जो क्वेश्चन करवा रहा हूं, हो सकता है मैं क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा दूं, 80 कर दूं एक पेपर में, तो आप इसके लिए निश्चिंत रहिएगा। एक एक टॉपिक का आपको मॉडल पेपर करवाया जाएगा और क्वेश्चन वो होंगे जो एग्जाम में बिल्कुल आने वाले प्रश्न होंगे। तो आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और इसी उमंग के साथ अगले वीडियो में अगले मॉडल पेपर के साथ फिर से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।